भारतीय वायुसेना की ताकत आज कई गुना बढ़ गई है। लंबे समय से राफेल का इंतजार कर रही सेना का आज इंतजार खत्म हुआ। भारत और फ्रांस के बीच हुए सौदे के तहत राफेल लड़ाकू विमान की पहली खेप आज भारत के अंबाला पहुंची। पहली खेप में कुल पांच लड़ाकू विमान हैं, जिन्हें रिसीव करने के लिए खुद वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria मौजूद रहे। अंबाला एयरबेस में राफेल जेट की सेफ लैंडिंग हुई। आईएनएस कंट्रोल रूम में इन पांचों विमानों का स्वागत किया और बेस्ट ऑफ लक कहा। भारतीय वायुसीमा में पांच राफेल विमान दाखिल हुए। करीब दो बजे पांचों राफेल विमान भारत पहुंचे। अंबाला में इसकी पूरी तैयारी कर ली गई थी। वायुसेना प्रमुख इस दौरान अंबाला एयरबेस पर मौजूद रहे। जब राफेल विमान अंबाला पहुंचे तो उन्हें वाटर सैल्यूट दिया गया। ये वायुसेना का पुराना ट्रेडिशन है जिसे हर बार फॉलो किया जाता है। अंबाला में आज बारिश होने के आसार हैं और सुबह से ही अंबाला के आसमान में बादल छाए हुए हैं। अगर मौसम खराब रहता तो ये लैंडिंग जोधपुर में हो सकती थी। वहीं कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह की ओर से एक बार फिर राफेल विमान डील का मुद्दा उठाया गया है। कई ट्वीट करते हुए कांग्रेस नेता ने पीएम मोदी पर निशाना साधा और अपील करते हुए कहा कि चौकीदार जी, अब तो कीमत बता दीजिए। अंबाला एयरबेस से सटे चार गांव में धारा एक लगा दी गई है। यहाँ आधिकारिक फोटोग्राफी से अलग फोटो खींचने पर रोक लगा दी गई है। साथ ही एक जगह लोगों को जुटने पर भी रोक है। राफेल विमान की वायुसेना की गोल्डन एरो 17 स्क्वाड्रन में शामिल किया जाएगा। इसने कारगिल युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी और भारत की सबसे पुरानी स्क्वाड्रन में से एक है। चीन के साथ जारी चुनाव चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारत को आज ताकतवर लड़ाकू विमान मिले हैं, जिनकी तैनाती उत्तर भारत के बेस पर की जा रही है ताकि मुश्किल वक्त के दौरान दुश्मन को मजा चखाया जा सके। मंगलवार को राफेल विमानों ने फ्रांस से उड़ान भरी थी, जिसके बाद एक बार हवा में उनकी फ्यूलिंग हुई, जिसके बाद पांचों लड़ाकू विमान यूएई के अल दफरा बेस पर रुके। बुधवार सुबह ये सभी विमान यहां से उड़े और शाम तक ये अंबाला एयरबेस पहुंच गए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.